स्वागत है दोस्तों आप सभी को Techie Raj YouTube Channel पर। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने किसी भी रेडमी मोबाइल में कॉल सेटिंग्स कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो के साथ बने रहिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon भी दबा दीजिएगा। और यदि आप ऑनलाइन पैसे कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन चेकआउट कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको कॉल बटन पे क्लिक करना है, डायल बटन पे। उसके एकदम नीचे आपको लेफ्ट साइड पे तीन लाइन दिखाई देगा, यहाँ पे क्लिक करना है जो कि साइड बार कहते हैं। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको कॉल सेटिंग्स का काफ़ी सारा ऑप्शन दिया गया है। एक वन बाय वन हम यहाँ पे बात करते हैं, ठीक है दोस्तों। सबसे पहले तो SIM card and mobile network में हम चले जाते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आपको पार्टिकुलरली सिम कार्ड सेटिंग्स करने के लिए ऑप्शन दिया जाता है। जैसे आप वोडाफोन पे क्लिक करते हैं आपका सिम वन पे, तो यहाँ पे आपको जो है सिम कार्ड ऑन ऑफ करने का ऑप्शन दिया गया है। Edit SIM card name, SIM card का नाम को आप यहाँ पे एडिट कर सकते हैं और सिम कार्ड का नंबर को आप यहाँ पे एडिट कर सकते हैं, ठीक है। प्रीफर्ड नेटवर्क टाइप में आप चले जाते हैं, कभी-कभी आपका नेटवर्क में प्रॉब्लम आता है तो यहाँ पे आप थ्री जी पे स्विच कर सकते हैं, वोल्टी पे स्विच कर सकते हैं, टू जी पे स्विच कर सकते हैं। और यहाँ पे मोबाइल नेटवर्क पे आप चले जाते हैं तो आप यहाँ पे यदि आपका नेटवर्क कनेक्शन शो नहीं कर रहा है तो ऑटोमेटिकली सेलेक्ट करके आप सर्च वगैरह कर सकते हैं नेटवर्क को। अभी वोल्टी ई ये आपको एनेबल करना है यदि आपका मोबाइल वोल्टी ई है तो, क्योंकि दोस्तों वोल्टी करने से क्या होता है कि आपका साउंड क्वालिटी, जो आपका कॉलिंग क्वालिटी होता है, वीडियो कॉल क्वालिटी होता है, वो काफ़ी सही यहाँ पे आपको शो करता है। अभी बैक चले जाते हैं। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको मोबाइल डाटा का ऑप्शन दिया गया है, ऑफ ऑन कर सकते हैं। डुअल फोर जी आपको कनेक्टिविटी सिम जो है आपको यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है। Use mobile data during VoLTE calls on the secondary SIM. आपका जो दूसरा सिम है, सेकेंड सिम है, उसमें दोस्तों आप जो है मोबाइल कॉल करते वक्त भी आपका इंटरनेट चलने के लिए आपको ये ऑन करके रखना है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे सेट डाटा प्लान चले जाते हैं तो यहाँ पे आपको डाटा प्लान का यूसेज वगैरह, data usage, data usage notification वगैरह आपको शो होता है। और यहाँ पे डाटा रोमिंग में आप चले जाते हैं तो दोस्तों डाटा रोमिंग आप यहाँ पे ऑलवेज सेलेक्ट कर सकते हैं। यदि एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जाते हैं तब आपका डाटा काम करने के लिए, ठीक है। और यहाँ पे एम एम एस वगैरह का ऑप्शन दिया गया है, डायल इंटरनेट वगैरह आपको ऑप्शन दिया गया है, ठीक है। चलिए अभी हम बैक चलते हैं, यहाँ पे अभी कॉल रिकॉर्डिंग पे चले जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे call recording notification, call record automatically, यदि आप इसे ऑन करते हैं तब क्या होता है कि जो भी नंबर आपको कॉल करेगा तब क्या होगा कि दोस्तों आपका ऑटोमेटिकली वो कॉल रिकॉर्ड हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए बैक चलते हैं, कॉल फॉरवर्डिंग पे चलते हैं। अभी कॉल फॉरवर्डिंग क्या है दोस्तों? कॉल फॉरवर्डिंग का मतलब कॉल डाइवर्ट होता है, ठीक है। यदि दोस्तों आप अपना नंबर से एक नंबर में नेटवर्क नहीं है तो उस नंबर को दूसरे नंबर में डाइवर्ट करने से क्या होगा कि आपके एक नंबर में जिस नंबर को आपने डाइवर्ट कर दिया है उस नंबर पे कन-, आ, आपका नेटवर्क नहीं होने पर भी उसमें आपको कॉल्स आएगा, ठीक है। चाहे वो नंबर जो है दोस्तों स्विच ऑफ भी रह जाए, ठीक है, आपको उस नंबर में कॉल आ जाएगा।
तो दोस्तों यहाँ पे देखिएगा अभी क्या करना है आपको, जो नंबर को डाइवर्ट करना है वो नंबर आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शन यहाँ पे शो करेगा, always forward, when busy, when unanswered, when unreachable. तो आपको ऑलवेज फॉरवर्ड पे क्लिक करना है और यहाँ पे वो नंबर आपको भरना है जिस नंबर को, जिस नंबर पे आप अपना नंबर को फॉरवर्ड करना चाहते हैं, ठीक है। सपोज की समझ लीजिए कि आपके मोबाइल में एक ऐसा नंबर है जिस नंबर को आप जो है अभी नेटवर्क नहीं है या फिर स्विच ऑफ है या फिर जो भी प्रॉब्लम है, तो दोस्तों उस नंबर को जो है आप इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो दूसरे नंबर में आप उस नंबर को जो है कॉल रिसीव करना चाहते हैं तो आपको नंबर भरना है, टर्न ऑन कर देना है। अभी क्या होगा कि हालांकि आपका मोबाइल नंबर स्विच ऑफ है या फिर जो भी है, आप इस नंबर पे रिसीव करेंगे कॉल को, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल मैं टर्न ऑफ कर देता हूँ और बैक चले जाता हूँ। तो बैक चले जाते हैं यहाँ पे और दोस्तों यहाँ पे अभी कॉल वेटिंग, कॉल वेटिंग का सेटिंग्स आप कर सकते हैं। यहाँ पे मैं चला गया अभी सिम सेलेक्ट किया मैंने, during a call notify me of other incoming calls. तो दोस्तों यहाँ पे क्या होगा कि कॉल वेटिंग का सेटिंग का मतलब ये है कि किसी भी बंदा आपको कॉल करता है तब क्या होता है कि आपका कॉल तो वेटिंग पे है, आप किसी से बात कर रहे हो लेकिन कोई बंदा आपको कॉल कर रहा है, तब आपको वहाँ पे नोटिफाई होगा किसी बंदे ने आपको कॉल किया है, तो ठीक है। तो ये सेटिंग्स है। अभी हम बैक चले जाते हैं दोस्तों यहाँ पे और इनकमिंग कॉल सेटिंग्स पे यदि हम चले जाते हैं तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारा ऑप्शन दिया गया है। Flip to silence ringer when phone is on the horizontal surface with screen flipping, flip it over to a ringer. यहाँ पे आपको flip to silence ringer, quiet ringer when lifted, increasing ringtone volume. और यहाँ पे रिंगटोन वॉल्यूम जो है यहाँ पे एक बहुत ही बढ़िया फीचर है कि मतलब कॉल आने पर यदि आपका वॉल्यूम कम है तब वो ऑटोमेटिकली अप हो जाएगा, ठीक है। और फ्लैश व्हेन रिंगिंग, यदि आप फ्लैश लाइट चाहते हैं रिंग करने पर आपका मोबाइल का लाइट जले तो इसे आप ऑन कर सकते हैं। अभी proximity sensor, turn off the screen automatically when you are holding the device to your ear during. तो दोस्तों ये एक बहुत ही बढ़िया है, आपके मोबाइल में एक सेंसर होता है कैमरे के बिल्कुल साइड में जो कि कैमरे के तरह दिखाई देता है। तो दोस्तों वो सेंसर जो होता है आप जब भी कॉल आप रिसीव करके अपने कान में लगाते हो तब आपका लाइट जो है, स्क्रीन जो है वो बंद हो जाता है। ये आपको एनेबल रखना है। म्यूट फर्स्ट रिंग, तो mute the first ring for calls from unknown numbers. तो दोस्तों यहाँ पे अननोन नंबर्स से यदि आप कॉल रिंगिंग जो है वो म्यूट रखना चाहते हैं तब दोस्तों आपको यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है। चलिए अभी बैक चलते हैं दोस्तों, identify unknown number, caller ID, यदि आप इसे ऑन करके रखते हो तो आप किसी भी अननोन नंबर को जो है आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे अभी हम बैक चलते हैं, ब्लॉक लिस्ट पे चलते हैं। तो यहाँ से आप एसएमएस ब्लॉक कर सकते हैं, कॉल लिस्ट ब्लॉक कर सकते हैं, नंबर ब्लॉक कर सकते हैं और यहाँ पे आप और भी काफ़ी कुछ कर सकते हैं। तो चलिए हम बैक चलते हैं दोस्तों और यहाँ पे ऑटो आंसर का ऑप्शन दिया गया है। आप अपना मोबाइल में जब भी कॉल आता है तब ऑटो आंसर कर सकते हैं, जब आप हेडसेट का इस्तेमाल करते हैं, ब्लूटूथ या फिर हेडसेट और ब्लूटूथ ओनली। ये दोस्तों तब काम आता है जब आप साइकिलिंग कर रहे हो, बाइक चला रहे हो या फिर गाड़ी चला रहे हो, तब ऑटो आंसर आप यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है।
तो चलिए अभी हम बैक चलते हैं, एडवांस सेटिंग्स में हम चले जाते हैं। तो यहाँ पे और भी दोस्तों आपको काफ़ी सारा सेटिंग्स दिया गया है, जिसके मदद से आप अपने मोबाइल में काफ़ी सेटिंग्स जो है वो कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था कंप्लीट सेटिंग्स आपके रेडमी फ़ोन पे। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.